Hello friends, welcome back to the channel. और देखिए, हमने पीजीटी KVS PGT 2018 का जो क्वेश्चन पेपर है वह स्टार्ट कर रखा है। विद एक्सप्लेनेशन हम यहाँ पे जो आपका पेपर इसको सोल्व कर रहे हैं। तो दो वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है जिसके अंदर मैंने ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन आपके कराए हैं। तो टोटल फोर्टी क्वेश्चन हम कर चुके हैं, वन हंड्रेड टेंथ क्वेश्चन तक हम कर चुके हैं। और आज की इस वीडियो में हम करेंगे वन हंड्रेड इलेवन क्वेश्चन। तो आप पी वाई क्यू है ये ज़रूर करके जाना और फोर टू फाइव ईयर्स के पी वाई क्यू करके जाना और रिवाइज ज़रूर करके जाना। अभी आपका एग्जाम है फेब के अंदर, ठीक है, और जितना हो सके रिवाइज, तो दो बार तो रिवीजन आपको ज़रूर लेना है और तीन से चार बार रिवाइज कर लोगे तो और अच्छी बात है। और इसी के साथ ही एक दो कम से कम दो मॉक टेस्ट भी आप अपने फुल फ्लेज मॉक टेस्ट बिल्कुल ऐसे ही जैसे आपका एग्जाम पैटर्न रहने वाला है तो कंप्यूटर बेस्ड आपका रहेगा, तो कंप्यूटर पे ही आपके कम से कम दो मॉक टेस्ट जरूर करके जाना, ताकि फिर वहाँ पे आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और उससे आपकी जो स्पीड है, एक्यूरेसी है, उसका भी आप लोगों को पता चल जाएगा कि भी आप कितना स्पीडली एक टाइम लिमिट के अंदर आप जो अपने क्वेश्चन है उनको सोल्व कर पा रहे हो या फिर नहीं कर पा रहे हो, ठीक है। और एन सी ई आर टी बेस्ड आपका, तो सबसे पहले आप अपनी जो एन सी ई आर टी की बुक्स है उनको कंप्लीट कीजिए क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ की। उसके बाद अगर आपके पास टाइम है और जिन बच्चों ने इलेवंथ की और ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी कंप्लीट कर ली है तो उसका रिवीजन कीजिए, और रिवीजन भी अगर आप लोगों ने कर लिया है तो फिर आप अपनी थोड़ी हाई लेवल की और स्टडी कर सकते हो। अदरवाइज वे बच्चे जिन्होंने अभी तक कुछ भी नहीं किया है तो क्लास इलेवंथ और ट्वेल्थ की एन सी ई आर टी ही करके चले जाना, ठीक है, उससे भी आप लोगों का काम हो जाएगा। चांसेज है कि भी आपका जो एग्जाम है वो निकल जाएगा अगर आपने एन सी ई आर टी के वो भी फॉलो कर लिया तो। तो देखिए अब हम स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा क्वेश्चन है एक सौ ग्यारहवां क्वेश्चन हमारा। तो which one is not a characteristics of the coordination. तो कोऑर्डिनेशन की हमारी कौन सी करेक्टरिस्टिक्स नहीं है। तो देखिए यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है ये राइट ऑप्शन है, ये आपके कोऑर्डिनेशन की करेक्टरिस्टिक्स नहीं है। क्यों नहीं है तो आप यहाँ पे रीड कीजिए इसको। It consider the organisational goals and does not consider the individual. तो भी ये बोलता है कि भी ये ऑर्गेनाइजेशन गोल को तो कंसिडर करेगी लेकिन इंडिविजुअल गोल को नहीं करेगी, तो ऐसा नहीं है। कोऑर्डिनेशन है तो कोऑर्डिनेशन का मतलब ही क्या, कोऑर्डिनेट करके चलना। तो चाहे ऑर्गेनाइजेशन गोल है और इंडिविजुअल गोल है, सभी में कोऑर्डिनेशन लेके चलती है, सभी को एक साथ लेके चलती है। लेकिन यहाँ पे इन्होंने इसको गलत कहा है, तो ये एक आपकी करेक्टरिस्टिक्स नहीं होगी। और सारी की सारी करेक्टरिस्टिक्स भी ये कॉन्टिन्यूस प्रोसेस भी है, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी भी है सभी मैनेजर्स की, और एसेंस ऑफ मैनेजमेंट भी है कोऑर्डिनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा one hundred twelve, which one is the characteristics of the charismatic leaders. जो कैरिस्मेटिक लीडर है, क्रिस्माई, क्रिस्माई नेता है जो, ठीक है, उनकी करेक्टरिस्टिक्स हमें बतानी है। तो इसी में हमने एक क्वेश्चन किया था आपका ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर का। तो कहीं ना कहीं जो हमारे कैरिस्मेटिक लीडर है वे ट्रांसफॉर्मेशनल ही लीडर है, ठीक है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है ट्रांसफॉर्मेशनल में और कैरिस्मेटिक में, वो मैं आपको बताऊंगी। तो यहाँ पे अगर मैं बात करती हूँ तो हमें बताना कौन सी करेक्टरिस्टिक्स है कैरिस्मेटिक लीडर की।
तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन नंबर थर्ड है ये राइट आंसर है, engage in the behaviours that are the perceived as a novel ने। तो जो क्रिस्मेटिक लीडर है वे हमारा कुछ ना कुछ नए करने की कोशिश करते रहते हैं, और जो पब्लिक है, जो जनता है या जो फॉलोवर है, उनका इस लीडर में पूरा फेथ होता है और उनको लगता है कि यही सब कुछ करेंगे, ठीक है। और ये रियल में आपका करते भी है, जो भी ऑर्गेनाइजेशन गोल्स है, जो भी विजन है, जो भी है, ये सब करते हैं। और इसी तरह से जैसे मैंने बात की थी आपके ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर की, तो जो क्रिस्मेटिक है ये ट्रांसफॉर्मे-, ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर भी है। क्यों है? क्योंकि काम इनका भी है ये, लेकिन यहाँ पे डिफरेंस बेसिकली क्या है, क्रिस्मेटिक लीडर में जो लीडर है वही सब कुछ करेगा, जो फॉलोवर रहेंगे, जो पब्लिक रहेगी, कहीं ना कहीं उनका फेथ रहेगा, उनको ये रहेगा कि हमारा लीडर करेगा। लेकिन जो ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर है वे बेसिकली क्या करते हैं, यहाँ पे ये ट्रांसफॉर्मेशनल लीडर है जो ये पब्लिक है, जो फॉलोवर्स है, उनको मोटिवेट करते हैं और उनके थ्रू ये काम करवाते हैं, ठीक है। ये उनको मोटिवेट करेंगे और काम कहीं ना कहीं जो पब्लिक है, फॉलोवर है, वही करेंगी। ये उनको मोटिवेट करने का काम करते हैं, उनको गाइडेंस देते हैं, उनको बताते भी आपको क्या करना क्या नहीं करना, क्या आपका विजन है, क्या मिशन है। तो ये बेसिकली आपका डिफरेंस है। और जो क्रिस्मेटिक होंगे ये कुछ ना कुछ नए करने की कोशिश करते रहते हैं और गोल को अच्छे से अचीव करते हैं। तो नेक्स्ट हमारा 113 question, which of the following is not a method of creating query in the Access. तो यहाँ पे जो हमारा आंसर हो जाएगा, फिर से आपका कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन है, तो इसका जो राइट आंसर है ये आपका टेक्स्ट मेथड इसका राइट आंसर है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा 114, तो अपना जो कंप्यूटर है ना ये भी जरूर करके जाना, जो क्लास इलेवन ट्वेल्थ में जितने भी आपके टॉपिक दे रखे हैं वहीं से आपको कंप्यूटर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिल जाएंगे। और 4 टू 5 क्वेश्चन आपके आ रखे हैं, तो आपको इतने तो जरूर देखने को मिलेंगे, तो इसलिए इसको स्किप करके मत जाना। और ज़्यादा टफ भी नहीं है, थोड़ी सी एक दो बार रीडिंग करोगे तो आप इजीली कर पाओगे। तो नेक्स्ट देखिए 114 question, a machine is purchased for rupees 3 lakh and its salvage value after its useful life of 9 years will be rupees 30,000। तो इन्होंने क्या बोला, एक मशीन है वो 3 लाख रुपए की हमने परचेज किया है और इसकी जो यूजफुल लाइफ है कि भाई ये 9 साल तक तो चलेगी, 9 साल तक तो हमें ये, अ, देगी, हम प्रोडक्शन हमारा करेगी, और 9 साल के बाद भी अगर हम इसको बेचेंगे तो ये 30,000 की चली जाएगी। तो साल्वेज वैल्यू का मतलब है कि भाई जो बची कुची लास्ट में स्क्रैप वैल्यू भी इसको बोलते हैं कि 9 साल यूज करने के बाद जो 3 लाख की मशीन हमने आज खरीदी है तो ये 30,000 की जाएगी। फिर रिपेयर एक्सपेंसेस हमने इस मशीन में, अ, at the end of the fourth year 20,000 रुपये का होगा। What will the rate of the depreciation per annum under straight line method के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, डेप्रिसिएशन निकालना है। तो मैंने जो आपको डेप्रिसिएशन का चैप्टर मैंने आपको करा रखा उसमें मैंने आपको सिखाया भी था कि भी किस तरह से डेप्रिसिएशन वो निकालना, तो उस वीडियो को देख लेना। तो अभी हम यहाँ पे किस, किस सोल्व करेंगे, तो देखिए जो 3 लाख है, तीन, अ, 3 लाख में से पहले तो हम माइनस करेंगे आपका 30,000, ठीक है। तो अब जो हमारी मशीन की वैल्यू है वो हमारी कितनी निकल के आई, दो लाख सत्तर हज़ार। और अब हम इसको डिवाइड करेंगे नाइन ईयर से। ये डेप्रिसिएशन निकालने का फॉर्मूला है कि भाई आपकी जो कॉस्ट ऑफ मशीन एसेट है उसमें से माइनस कर देंगे साल्वेज वैल्यू और उसको डिवाइड कर देंगे यूजफुल लाइफ से, तो यहाँ पे हमारा डेप्रिसिएशन का अमाउंट निकल के आ जाएगा। तो हमारा डेप्रिसिएशन का अमाउंट निकल के आया तीस हज़ार। अब हम हर साल तीस हज़ार रुपये क्या लगाएंगे, डेप्रिसिएशन लगाएंगे। लेकिन इन्होंने हमसे अमाउंट नहीं पूछा, इन्होंने हमसे रेट ऑफ डेप्रिसिएशन पूछी है। तो रेट ऑफ डेप्रिसिएशन निकालने का फॉर्मूला क्या है कि भाई जो डेप्रिसिएशन का अमाउंट है उसको हम डिवाइड कर देंगे जो मशीन की जो वैल्यू है जिसमें हमने उसको परचेज़ किया। तो तीन लाख की हमने परचेज़ की है, तो तीस हज़ार को मैं डिवाइड कर दूंगी तीन लाख से, तो यहाँ पे मेरा दस परसेंट क्या आ जाएगा डेप्रिसिएशन। तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा दस percent, option number second. Next question है हमारा one hundred fifteen, which of the following is not a benefit of the e business. जो हम ई बिजनेस करते हैं, ठीक है, उसका बेनिफिट कौन सा नहीं है। तो इसका बेनिफिट जो नहीं है वो हमारा पर्सनल टच। तो ई बिजनेस में हम पर्सनली टच करके नहीं देख सकते, छू के नहीं देख सकते किसी भी चीज़ को अगर हम खरीदते हैं, तो यही हमारा बेनिफिट नहीं होगा। नेक्स्ट हमारा वन हंड्रेड सिक्सटीन जॉब कॉस्टिंग। तो जॉब कॉस्टिंग बेसिकली क्या है, तो देखिए इसका राइट आंसर आपका second, job costing is applied when the material and the labour cost can be identify by the order number. तो बेसिकली जॉब कॉस्टिंग हम किसको बोलते हैं कि भाई जहाँ पे जो मटेरियल है और जो लेबर कॉस्ट है उसको हम इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं उसके ऑर्डर नंबर से जितने ऑर्डर आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा जो भी प्रोडक्ट होगा तो उस प्रोडक्ट की, हर एक प्रोडक्ट की हम भी इस प्रोडक्ट पे कितना मटेरियल कॉस्ट है, ये कितनी लेबर आई, हम वो निकाल सकते हैं। तो अपने आप में जो हर एक प्रोडक्ट है वो एक जॉब का काम करता है, एक प्रोडक्ट जॉब के इक्वल एक तरह से हम बोल सकते हैं। तो जैसे हमने, हम यहाँ पे जैसे हम फर्नीचर की दुकान पे गए हैं, ठीक है, जैसे हमें बेड बनवाने हैं तो हमें पता चल जाएगा कि भाई एक बेड को बनाने के लिए हमारे कितने लेबर है, कितनी कॉस्ट है। या हमें सोफ़ा सेट बनवाना है तो सोफ़ा सेट बनवाने के लिए एक सोफ़ा सेट पर हमारे कितने मटेरियल लगेगी, कितनी लेबर कॉस्ट लगेगी। तो जो ऑर्डर नंबर है ना, ऑर्डर नंबर से ही हम क्या आइडेंटिफाई कर सकते हैं मटेरियल और लेबर कॉस्ट को। तो वह बेसिकली हमारी क्या कहलाती है, जॉब कॉस्टिंग। नेक्स्ट है हमारा one hundred seventeen, which one of the following statement is true. तो हमारी कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है, तो देखिए फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है, there is no separate law that govern the sole proprietorship. तो यही हमारी फर्स्ट ही हमारी ट्रू है, तो और तो हमें देखने की जरूरत ही नहीं है क्योंकि यहाँ पे all of the above option है नहीं। और जैसे हमने फर्स्ट रीड की तो भाई हमें ये ट्रू लगी और ये ट्रू है ही, क्योंकि जो सोल प्रोप्राइटरशिप है उसके लिए आपका कोई अलग से सेपरेट लॉ नहीं बना रखा। जैसे हमारा कंपनी लॉ है जो कंपनी को गवर्न करेगा, पार्टनरशिप एक्ट है, पार्टनरशिप फर्म है उनको गवर्न करेगा। तो इसी तरह से हमारा जो सोल प्रोप्राइटरशिप है उसके लिए कोई भी सेपरेट लॉ नहीं है और ये बात हमारी क्या है, ट्रू है। तो और बात आप यहाँ पे रीड कर लेना, देखिए और हमारी ट्रू कैसे नहीं है। The owner of a sole proprietor has a limited liability, ये ट्रू नहीं है। क्यों? क्योंकि जो सोल प्रोप्राइटरशिप है उसकी जो लाइबिलिटी है वो अनलिमिटेड रहती है, इसलिए फॉल्स है। Joint Hindu family business is controlled by the all adult member, नहीं, ये भी गलत है। तो ज्वाइंट हिंदू फैमिली बिजनेस को, को कौन कंट्रोल करता है, जो करता रहेगा, करता कौन होगा, जो सबसे बड़ा मेंबर होगा फैमिली में, ठीक है। नेक्स्ट है the liability of the all member of the joint Hindu family business unlimited, ये भी गलत है। ज्वाइंट हिंदू फैमिली के अंदर जो लाइबिलिटी है वो सिर्फ जो करता है उसकी अनलिमिटेड रहेगी और जो अदर मेंबर रहेंगे उनकी लिमिटेड रहेगी। तो इसलिए हमारी सिर्फ ट्रू क्या है, ट्रू हमारी सिर्फ फर्स्ट लाइन है, ठीक है, या फर्स्ट ऑप्शन है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, which one is not the purpose of the cost accounting. जो कॉस्ट अकाउंटिंग है उसका पर्पज क्या नहीं है, तो प्रोडक्ट डिसीजन भी हम भी कॉस्ट के बेस पे ही लेंगे, ये भी सही है। और ascertain the financial position of the business, तो जो फाइनेंशियल पोजीशन है बिजनेस की वो हमें किससे पता चलती है, वो कॉस्ट अकाउंटिंग से पता चलती है, नहीं। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। रॉन्ग इन द सेंस कि जो इन्होंने ऑप्शन पूछा है यही राइट ऑप्शन हमारा कि भाई ये हमारा पर्पज नहीं है कॉस्ट अकाउंटिंग का। तो फिर आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताना कि financial position of a business वो हमें किससे पता चलेगी, ठीक है। तो किसका पर्पज है हमारा ascertain the financial position of the business, तो जरूर कमेंट सेक्शन में इसका आंसर देना। इसके बाद हमारा नेक्स्ट है which is, which one is the correct, 119 question है। In the modern marketing sense, अगर हम मॉडर्न मार्केटिंग सेंस की बात करते हैं तो चार ऑप्शन में से कौन सा करेक्ट है। तो देखिए हमारा यहाँ पे है market refers to the place where the buyers and the sellers gather to enter into a transaction, ये बात तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे इन्होंने प्लेस वर्ड यूज कर दिया कि भाई जिस प्लेस पर आकर बायर और सेलर है वे इकट्ठे होते हैं कोई भी ट्रांजेक्शन करने के लिए। तो लेकिन आज के टाइम में तो ऐसा नहीं है, प्लेस होना कोई ज़रूरी नहीं है, इसलिए हमारा जो ऑप्शन नंबर सेकंड है ना ये हमारा राइट हो जाएगा कि मार्केट का मतलब है to set of the actual and the potential buyers of a product और द सर्विसेज. बेसिकली जो भी प्रोडक्ट है सर्विस है उसके लिए हमारे बायर्स और सेलर्स होने चाहिए, उसके लिए कोई ऐसा ज़रूरी नहीं है कि भाई उनको किसी एक स्पेशली प्लेस पर ही आना पड़ेगा, वहीं पर आकर वे किसी भी ट्रांजेक्शन में एंटर करेंगे। तो सेकंड ऑप्शन राइट ऑप्शन है हमारा। Which one is not a features of the global enterprise का फीचर्स इसमें से कौन सा नहीं है। तो देखिए जो ग्लोबल एंटरप्राइज हमारी होगी ह्यूज कैपिटल रिसोर्सेज मिलेंगे, एडवांस टेक्नोलॉजी भी मिलेगी, प्रोडक्ट इनोवेशन भी मिलेगा, लेकिन responsibility for creating the regional balances, तो उनकी ये कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, उन्हें इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि भी रीजनल, रीजनल बैलेंसेज जब वो हो या ना हो, ठीक है। तो इसलिए ये हमारी क्या फीचर्स नहीं होगी, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा फोर्थ। उसके बाद हमारा next 121, which one is true, advertising strategy has the element of creating the advertising message, तो यही आपका ट्रू है कि भी जो एडवर्टाइजिंग स्ट्रेटजी है उसका मेन एलिमेंट क्या, उसका एलिमेंट क्या कि भी एडवर्टाइजिंग मैसेज है वही देना, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा, और बाकी की जो स्टेटमेंट है वो ट्रू नहीं है। नेक्स्ट आपका 122, which one Is a function of the cost accounting का हमारा फंक्शन क्या है? तो यहाँ पे देखिए, to provide the information about the profit और loss of the business as a whole, to provide the information about the unit cost, profit loss और डिफरेंट प्रोडक्ट लाइंस। तो यही हमारा जो सेकंड ऑप्शन है, यही राइट आंसर है। जो कॉस्ट अकाउंटिंग का फंक्शन क्या है कि भाई वो यूनिट कॉस्ट के रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन देगी, प्रॉफिट और loss of different product line है, जो अलग अलग प्रोडक्ट लाइन है उनका भी जो प्रॉफिट और लॉस है उसके रिगार्डिंग भी इंफॉर्मेशन देगी। ठीक है, तो सेकंड ऑप्शन हमारा हो जाएगा राइट आंसर। 122 के बाद हमारा नेक्स्ट है 123, income and the expenditure is prepared by the not for profit organisation on. तो किस बेस पे ये करती है, जो एनपीओ हमारी होती है अक्रूअल बेसिस पे ये हमारी क्या करेगी, इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट हमारे प्रिपेयर किए जाएंगे। नेक्स्ट है हमारा the portion of the capital which can be called only at the time of the winding up of a company is known as. तो भाई जो कैपिटल का वह पोर्शन जिसको एक कंपनी है वो कब मंगवाती है, जब वाइंडिंग अप होगा कंपनी का उसी टाइम उस पोर्शन को मंगवाएंगे, तो उसको बेसिकली हम बोलते हैं रिजर्व कैपिटल। उसको इसीलिए रिजर्व करके रखा गया है कि जब वाइंडिंग अप होगी ना उसी टाइम हम इस कैपिटल को कॉल करेंगे। ठीक है, a decision to issue the new debenture 125, जब एक डिसीजन हमने लिया है न्यू डिबेंचर इशू करने का, तो ये किससे रिलेटेड हमारा डिसीजन है, तो सीधी सी बात है न्यू डिबेंचर इशू करना मीन्स फाइनेंस अरेंज करना, पैसा आना, पैसे को रेज करना, तो ये हमारा हो जाएगा option number third financing decision हो जाएगा हमारा राइट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट है हमारा which one is the false, तो हमें बताना है इसमें से हमारा फॉल्स कौन सा है। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा फॉल्स है ना, ये है आपका, यहाँ पे डायरेक्ट मैं बताऊँ तो आपको third, accounting means the recording of the transaction events not their interpretation. तो इन्होंने बोला कि भाई अकाउंटिंग का मतलब क्या है, रिकॉर्ड करेंगे हम ट्रांजेक्शन को जो भी इवेंट्स है, लेकिन इंटर इंटरप्रिटेट नहीं करेंगे। तो ऐसा नहीं है, अकाउंटिंग का मतलब रिकॉर्डिंग भी करना, क्लासीफाई भी करना, समराइज भी करना, और फाइनली जाके भी हम उससे रिजल्ट्स भी निकालते हैं, इंटरप्रिटेट भी करते हैं, रिपोर्ट्स हम तैयार करते हैं। तो इसलिए ये हमारी क्या हो जाएगी, फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि इन्होंने बोला नोट there interpretation. ठीक है, और, और हमारे सारी की सारी राइट इन्फॉर्मेशन है। तो देखिए और कैसे राइट है यहाँ पे देख भी सकते हो। सब fields of the accounting are the book keeping है, फाइनेंशियल अकाउंटिंग एंड मैनेजमेंट, ये भी राइट है। There exist a wide gulf between the, हाँ भी हमारा डिफरेंस है इनके बीच में अकाउंटिंग और इकोनॉमिक्स के। और लास्ट देखिए materiality principle is an exception to the full, तो ये तो है ही हमारा मेटेरियलिटी प्रिंसिपल हमारे क्या बोलता है कि जो मटेरियल है, जो रिलेवेंट इन्फॉर्मेशन है, ठीक है, सिर्फ उन्हीं इन्फॉर्मेशन को आप शो कीजिए। वहीं पे हमारा जो फुल डिस्क्लोजर प्रिंसिपल है ये क्या बोलता है कि भाई आपको सारी की सारी इन्फॉर्मेशन है उनको डिस्क्लोज करना, किसी भी इन्फॉर्मेशन को आपको नहीं छिपाना। तो इस वजह से आपस में क्या हो गया, जो मेटेरियलिटी प्रिंसिपल है ये एक्सेप्शन हो गया किसका, फुल डिस्क्लोजर का। तो सारे के सारे राइट है, सिर्फ रॉन्ग है हमारा कौन सा, ऑप्शन नंबर थर्ड।
नेक्स्ट हमारा 127 which one is the true. तो accounting involves only the recording of the business transaction, a transaction which increase the capital is called the, uh, income. और देखिए अकाउंटिंग इन्वॉल्व्स ओनली, क्या सिर्फ हम अकाउंटिंग में जो ट्रांजेक्शन उसी को रिकॉर्ड करते हैं? नहीं ना, तो ये तो हमारा रॉन्ग है। अ ट्रांजेक्शन, जो ट्रांजेक्शन अगर हमारी कैपिटल को इंक्रीज कर देगी तो क्या उसी को हम इनकम कहेंगे? नहीं। The value of the human resource is shown as an assets in the balance sheet में हम दिखाते हैं कि भाई ये हमारे इतने ह्यूमन रिसोर्सेज नहीं, नहीं तो हमारा जो राइट है ट्रू क्या है, अकाउंटिंग is a service. तो बेसिकली अकाउंटिंग हमारा क्या है, एक सर्विस फंक्शन है, ठीक है, जो हम अकाउंटिंग करते हैं। तो देखिए नेक्स्ट हमारा the actual name of the World Bank, जो वर्ल्ड बैंक है उसका एक्चुअल नेम क्या है। तो जब स्टार्टिंग में हमारा वर्ल्ड बैंक बना था तो वह इस नेम से बना था हमारा International Bank for Reconstruction and the Development. तो यही एक्चुअल नेम है वर्ल्ड बैंक का। और बेसिकली जो ये हमारा बैंक एग्जिस्टेंस में आया था, ये क्यों आया था आप सभी को पता है, जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद जो यूरोप और जापान की जो इकोनॉमी थी, बहुत सारे देश थे जिनकी जो इकोनॉमी थी वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो गई थी, तो उसको फिर से कंस्ट्रक्ट करने के लिए, रिकंस्ट्रक्ट करने के लिए, डेवलप्ड करने के लिए हमारा International Bank for the Reconstruction and Development bank existence में आया था और इसी का फिर बाद में नाम रख दिया गया वर्ल्ड बैंक, ठीक है। नेक्स्ट हमारा 129 विच वन इज ट्रू। तो यहाँ पे हमारा कौन सा ट्रू है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा ट्रू है, ठीक है। विच वन इज ट्रू, तो financial, uh, statement reflect the current situation, तो ये भी हमारा ट्रू नहीं होगा। Asset shown in the balance sheet reflect the expired cost, ये भी रॉन्ग हमारा। Balance sheet disclose the information relating to the loss, देखिए तो बिल्कुल आपका इरिलेवेंट सी यहाँ पे इन्फॉर्मेशन गिवन है। तो लास्ट देखिए विच वन इज ट्रू बताना हमें। Financial statement do not contain the qualitative information, तो सही बात है भाई, फाइनेंशियल स्टेटमेंट में हमें क्वालिटेटिव इन्फॉर्मेशन नहीं मिलती, वो तो हमें बाद में अपने आप से या एनालिसिस हम एक तरह से करते हैं, तो वहाँ पे ऐसी कोई क्वालिटेटिव इन्फॉर्मेशन नहीं है, तो ये हमारे क्या हो जाएगा, ट्रू हो जाएगा। नेक्स्ट है हमारा 130, which of the following is not a limitation of the computer system की लिमिटेशन नहीं है, ठीक है, हमें ये बताना है not a limitation of. तो देखिए लैक ऑफ डिसीजन मेकिंग ये भी लिमिटेशन हो जाएगी, क्योंकि भाई कंप्यूटर सिस्टम है उसमें डिसीजन मेकिंग एक ह्यूमन बीइंग की तरह नहीं मिल सकती। फिर आपका देखिए लैक ऑफ स्पीड है, तो क्या ये लिमिटेशन है कंप्यूटर सिस्टम की? नहीं ना, तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि स्पीड की तो कोई कमी है ही नहीं कंप्यूटर के अंदर। तो कंप्यूटर तो एक सेकंड के अंदर ही आपकी कितनी सारी, आप कोई भी यहाँ पे कोई भी काम करना है तो कोई भी ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड ही करनी है तो एक सेकंड में ही आपकी मिलियंस ट्रांजेक्शन भी रिकॉर्ड कर देगी। तो यहाँ पे यही हम बोल सकते हैं कि ये कंप्यूटर की आपकी लिमिटेशन नहीं है। तो ये थे हमारे 130 या यहाँ पे टोटल 20 क्वेश्चन आज की वीडियो में।
तो अब नेक्स्ट वीडियो में हमारे ट्वेंटी क्वेश्चन और बचे हैं, तो टोटल फिर आपके जो वन फिफ्टी क्वेश्चन है कंप्लीट हो जाएंगे। तो बाकी के ट्वेंटी क्वेश्चन आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। तो बताना वीडियो कैसी लगी। तो देखिए पी वाई क्यू मैं आपको करा रही हूँ और कोशिश करूँगी मैं आपको और भी, ये तो अभी हमने दो हज़ार अठारह का पेपर किया है, ठीक है, दो हज़ार अठारह का पीजीटी कॉमर्स का kvs का, ठीक है। तो कोशिश करूँगी दो हज़ार सत्रह का भी और इससे पहले भी अगर मुझे मिले तो वे भी आपको मैं ज़रूर कराऊंगी, या फिर आप अदर भी कोशिश करेंगे कि भी डी ट्रिपल एस बी के, एन वी एस के, इन सब के भी हम कर लें, क्योंकि इन सब के करके जाने ज़रूरी है एग्जाम देने से पहले, ठीक है। और तब तक आप लोग अपना जो सिलेबस है उसको भी करते रहिए और साथ के साथ पी वाई क्यू भी, और इसी के साथ ही डेली बेस पे आप कम से कम पचास एम सी क्यू भी कर लेना, ठीक है। ये भी आप लोगों के लिए ज़रूरी है। अभी से स्टार्ट कर दीजिए, और ये नहीं है कि भी मैं पहले सिलेबस कंप्लीट करूंगा उसके बाद एमसीक्यू करूंगा, तो साथ के साथ बीस पच्चीस पचास जितने भी आप कर सकते हो उतने कर लेना। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट हमारे जो न्यू आपके नेक्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन रहेंगे उनके साथ। तो वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताना, अच्छी लगी तो वीडियो लाइक करना और जितना उसके उतना शेयर कीजिए। आपका कोई भी डाउट हो उसके लिए कमेंट कीजिए। All the best, thank you.